तो इस्राइल और हमास का युद्ध दिनों दिन और भीशन होता चला जा रहा है रफा कैम से इस्राइली हमले की जो तस्वीरे सामने आ रही हैं वो बेहत चौकाने वाली है एम वक्त पर नेतन्याहू किसी की नहीं सुन रहे हैं यहां तक कि अमेरिका की भी नहीं नेतन्याहू ने रफा पर हमले रोकने के एवस में 33 बंदकों की रहाई मांग ली है हम आज जब तक इन बंदकों को छोड़ नहीं देता गाजा और रफा में तबाही का मनजर दिखाई देने वाला है यह रिपोर्ट देखे गुने का उठता गुभार आस्मान के सफेद रंग पर काला कर रहा है बंब के धमाकों की गूंज गाजा के गली गली में खून बहा रही है और इस बीच मदद के लिए आकाश से गिराए जा रहे भूखे पेटों के लिए भोचन गाजा में जिन्दगी और मौत दोनों का फासला मिट गया है इस्रेल अपनी पूरी सामर्थ के साथ गाजा को रौंद रहा है प्रचंड युद्ध के आगाज के बाद गाजा के लिवासी सुकून का एक बल भी गिन गिन कर जी रहे है पता ने कब मम का गोला गिरे और जान चली चले गाजा की सबसे लेटिस्क रिपोर्ट आपको आगे दिखाएंगे उसके पहले एक चौका देने वाले रिपोर्ट जो बताती है कि गाजा की मिट्टी वारूद से नहा चुकी है तबाहिए किस लेबल पर और कितनी हुई है ये देखकर आप सन रह जाएंगे घाजा की बरबादी के इंसाइट स्टोरी जो पश्चिनी मीडिया पिछप रही है वो दिखाने से पहले इस्रेल के प्रधानमंद्वी बेनमीन नेतन याहू के लिए एक बोरी खबर आई है वो देख लेज़े बेनमीन नेतन याहू को डर है कि ICC यानि इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट उनके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर सकता है ये कार्रेवाई घाजा में इस्रेली एक्षन के मामले में हो सकती है इसके लिए दक्षण अफ्रीका समेत अन्य देशों ने याची का दाखिल की है इसके पहले ICC ने रूस के राश्रपती व्लादे मिर पोतन के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किया था पोतन पर आरोप है कि वो योक्रेणी बच्चों को अवैर तरीके से घूस लेकर आए ICC के इस कदम की तुलना ट्वाइलिट पेपर से करते हुए घूसी अरिकारियों ने सेव बेकार बता दिया था और पोतन ने योक्रेणी पर हमलाब बंद करने की जग्या और बढ़ा दिया International Criminal Court की ताकत कितनी है क्या ICC पोतन और नेतन्याहू जैसे नेताओं को गिरफतार कर सकता है इसकी डीटेल आपको आगे दिखाएंगे लेकिन उसके पहले नेतन्याहू के नए इरादे देख लीचे नेतन्याहू ने कहा है कि मेरे नेत्रिक्टो में एजरेल अपनी आप मुरक्षा और अधिकार को कमजोर नहीं होने देगा इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट के किसी भी प्रयास को हम कभी सुईकार नहीं करेंगे मध्यपोरो एक मात्र लोगतंद्र और दुनिया के एक मात्रित यहूदी देश के सैने और अधिकारियों को गरफदार करने की धमकी अपमान जनक है हम इसके आगे नहीं जुकेंगे नरसंधार करने वाले आतंक्वादियों के खलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी हम अपनी रक्षा करना कभी बंद नहीं करेंगे मैसेज लाउड एंड क्लियर है इसरेल हमास के अंतिमा अतंक्वादि के खात्मे तक विजुत बंद नहीं करने वाला है ICC के चेताउनी का असर उल्टा हुआ है कयास लगाए जा रहे है कि ICC के फैसले से होने वाले तबाव से ध्यान हटाने के लिए इसरेल कोई बड़ी का रिवाई कर सकता है ये ध्यान देने वाली बात है कि कुछ दिनों पहले ही नेतन्याहु ने ब्रेटन और शर्मनी के विदेश मंत्रियों से मुलाकात की तो इस मामले में मदद भी मादा है प्रधान मंत्री बेनमीन नेतन्याहु ने मोसाद हेटक्वाटर और दूसरी जुरक्षा एजिंसियों का दौरा भी किया है मोसाद के अधिकार्यों से कहा है कि हमारे अस्तेतोबर संकट है इसलिए मदभेदों को भोलाना होगा मतलब इस्रेल ने गाजा को निश्पोन आपूद करने के लिए एक और सीक्रेट प्लान की तैयारी कर ली है रफा में लगातार इस्रेली हमले इसकी बांगे इस्रेली प्रधान मंत्री बेनमीन नेतन्याहु पर इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट का कोई असर नहीं है लेहाजा ये समझना बहुत जरूरी है कि क्या ICC के पास ऐसी कोई ताकत नहीं है कि वो इस्रेल के खिलाफ कार्रिवाई कर सके इंटरनाशनल कोट अंतराश्री अपराधियों के खिलाफ मामला लेता है नीदरलैंड के हेग में इसका बेस है और कुल 123 देश इसके सदर से है 2002 में बना ये कोट वार क्राइम, मानवियता परखत्र, नरसंधार और गंगे फसाद के अपराधियों पर कार्रिवाई की बात करता है लेकिन इसके बास कोई पुलिस फोर्स नहीं है, यानि सदस्य देशों पर इसके फैसले को अमली जामा पहनाने की जिम्मदारी होती है ICC ने प्रक्रिया तो शुरू करती है, लेकिन ये लगभग असंभव है कि इंटरनाशनल कोट नेतन्याहु पर हाथ डाल सके अपनी लगभग 24 साल के इतिहास में ऐसा कोई भी मामला नहीं जिसमें इसने किसी देश के नेता या ताकतवर शक्स के खिलाब कार्रवाई की हो तो ICC भले ही फैसला सुना है, उसे जमीन पर उतारनाम मुश्किल दिख रहा है नितन्याहु इस भीच फुल आक्शन में है और घाजा के खिलाब जिस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं उसका नतीजा दिखाती एक रिपोर्ट सामने आई है इसरेल के घाजा में जारी हम्दों से किस तरह का नुपसान हुआ है इस पर संयुक्त राश्र के एक शीर्ष खनन अधिकारी में बड़ा दावा किया है रिपोर्ट में कहा गया है कि घाजा में जारी युद्ध ने अब तक 27 मिलियन तन मलबा पैदा किया है इस मलबे में बड़ी संख्या में बिना फटे बंप शामिल है जिनको हटाने में करीब 14 साल का समय लग सकता है घाजा में प्रती वर्प मीटर जमीन पर औसें 300 किलो मलबा है दगार्डियन के रेपोट के मताबिए घाजा में इस सुक्त मलबे की जो इस्थिती है उसे 100 ट्रकों के साथ हटाने इस बुलेटिन में फिला इतना ही खबरों का सिलसिला जा रही है आप देखते रहें ये न्यूज 18 राजस्तान नमस्कार